तो Bhumihar समाज तो वो है, एक बोलते हैं ना कि जंगल में शेर रहता है, संख्या कम रहता है लेकिन सब पे भारी रहता है। जो हम लोग को दबाएगा हम लोग हर एक तरह से उसका मुंहतोड़ जवाब देंगे। तो Bhumihar समाज सबके लिए तैयार है। ब्रह्मेश्वर मुखिया बाबा एक तरह से हमारे भगवान थे, उनके विचारधारा को मानने वाले लाखों क्या करोड़ों लोग। मंजिल एक तरह से भाकपा माले का वो विधायक है क्योंकि टोटली अब नफरती राजनीति करता है, नरसंहारी और क्या क्या उल्टा सीधा बोल रहा था, अनाप शनाप बयान, वो हमेशा मुखिया बाबा पे अनाप शनाप बयान देते रहता था। फॉरवर्ड बैकवर्ड को लड़ा के अपनी राजनीति को अग्रसर करना वही उसका काम है। तो मतलब एक तरह से सजा मिलेगा तो भोजपुर सहित पूरे बिहार में एक तरह से खुशी का माहौल हो गया। हाई कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, वो सजा बरकरार ही रहेगी। जब जब एक तरह से अन्याय और अत्याचार होगा तब तक समाज की रक्षा के लिए Bhumihar समाज अग्रसर रहेगा और समाज में एक अहम मोर्चा में रहेगा Bhumihar समाज।
ब्रह्मेश्वर मुखिया को हत्यारा बताने वाले माले विधायक manoj manzil को कोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुना दी है। अब इसके बाद से लगातार माले कार्यकर्ताओं में उग्र प्रदर्शन जो है वो देखने को मिल रहा है। लगातार वो अलग-अलग जगहों पर सड़कों पर उतर रहे हैं, राजधानी पटना में भी उतरे थे। हालांकि अब इस चीज को लेकर रणवीर सेना का क्या रुख है, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ बातचीत करने के लिए Bhumihar समाज के चर्चित और समाज के काम में अक्सर अक्सर अग्रसर रहने वाले मोनू सिंह हैं। किस तरह से देखते हैं इस फैसले को कि माले विधायक को, जो कि ब्रह्मेश्वर मुखिया को हत्यारा बताए थे, उन्हें उम्र कैद की सजा सुनाई गई?
manoj manzil Bhojpur क्षेत्र का गाँव का विधायक है और भोजपुर में ही बड़गांव गांव पड़ता है, वहीं के जयप्रकाश सिंह निवासी थे, उन्हीं का ये एक तरह से अपहरण करके हत्या कर दिया था। उसी में कल आरा कोर्ट के द्वारा उसको उम्र कैद की सज़ा दी गई। हम भी लोग कोर्ट में मौजूद थे और उसको मतलब एक तरह से सज़ा मिलेगा तो भोजपुर सहित पूरे बिहार में एक तरह से खुशी का माहौल हो गया, क्योंकि manoj manzil एक तरह से भाकपा माले का वो विधायक है क्योंकि टोटली अब नफरती राजनीति करता है। मतलब फॉरवर्ड बैकवर्ड की राजनीति करना, फॉरवर्ड बैकवर्ड को लड़ा के अपनी राजनीति को अग्रसर करना वही उसका काम है। क्योंकि ब्रह्मेश्वर मुखिया बाबा एक तरह से हमारे भगवान थे, जिन्होंने एक तरह से कलयुग का परशुराम उनको कहते हैं। उन्होंने नारा दिया था सोना बेचो और लोहा खरीदो। जब किसानों पर अत्याचार स्टार्ट हुआ, उनके ज़मीनों पर लाल झंडे गाड़े गए और माँ बहनों की इज्जत को, आबरू को लूटा गया, तब वो एक तरह से व्यक्ति पचपन साल की उम्र में उन्होंने हथियार उठाया, जो कि उस समय अपने पंचायत के मुखिया भी थे। उसके बाद रणवीर सेना का निर्माण हुआ और वो ऐसे व्यक्ति जिनको बिहार का गांधी भी गिरिराज सिंह बोल चुके हैं, या एक तरह से अच्छे अच्छे जो विजय सिन्हा हो, गिरिराज सिंह हो, या पूरे बिहार में उनको, उनके विचारधारा को मानने वाले लाखों क्या करोड़ों लोग हैं। और वैसे एक तरह से गांधी व्यक्ति को वो नरसंहारी और क्या क्या उल्टा सीधा बोल रहा था, अनाप शनाप बयान, वो हमेशा मुखिया वहाँ पे अनाप शनाप बयान देते रहता था। उसके बाद हम लोगों ने कुछ दिन, कुछ विगत दो मंथ पहले उसने मुखिया बाबा को नरसंहारी और बलात्कारी तरह इतना मतलब बयान की देख के खून खौल जाता, वैसा उसने अभद्र टिप्पणी की थी। उसके बाद हम लोगों ने रणवीर मंत्र के जरिए और ऊपर से ज़मीनी स्तर पर उसका पुरजोर विरोध किया। खोरपीरा में उसका कार्यक्रम था, उसके मतलब ज़मीनी स्तर पर उसको ऐसा मजबूर किया गया कि मतलब वो ज़मीन छोड़ के भागने की, की स्थिति में था। खोपीरा
ये ये जो सजा दी गई है कहीं ना कहीं कोर्ट की ओर से, अब उनके लोग का कहना है कि वो हाई कोर्ट की ओर रुख करेंगे और जो फैसला आया है वो क्या लगता है कि अब सच जुटा पाएंगे हाई कोर्ट में और ये साबित कर पाएंगे कि हत्या उन्हीं के द्वारा की?
वो हाई कोर्ट जाए या सुप्रीम कोर्ट जाए, जो जिला सत्र न्यायालय के जो आदेश है वो मतलब सर्वोपरि है, मतलब सही आदेश दिया कि वो हाई कोर्ट जाएंगे या सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, वो सज़ा बरकरार ही रहेगी, क्योंकि मतलब वो पूर्ण रूप से आरोपित है वो, तो सज़ा हमेशा बरकरार रहेगा। ऊपर से अगर हाई कोर्ट का निर्णय अगर गलत भी आता है तो उसका रणवीर सेना उसका विरोध करेगा और सुप्रीम कोर्ट जाने का भी प्रावधान है हम लोग के पास।
क्या लगता है कि जो कहीं ना कहीं सजा सुनाई गई है उनके लिए, तो इस सजा से रणवीर सेना को जीत हुई है?
रणवीर सेना को तो जीत हुई है, उसके बाद जितने एक तरह से समाज में एक तरह से शोषित लोग हैं और एक तरह से बोले जो नफरती राजनीति को विरोध करने वाले सबको जीत हुई है, क्योंकि इसका टोटली होता है ना कि भाकपा माले का बड़ा नेता बनना और समाज में फॉरवर्ड बैकवर्ड को लड़वा के अपनी राजनीति को अग्रसर करना है, तो सभी की जीत हुई है। कल जब कोर्ट का निर्णय आया तो मतलब मैं तो वहाँ पे कोर्ट में भी था और भोजपुर में आरा मौजूद था, मतलब इतने लोग खुश थे कि मतलब सभी लोग चाहते थे कि मतलब इसको सज़ा हो और इसको मतलब जेल जाइए, तो सभी लोग खुश हैं। समाज में देखिए कितना अमन चैन का माहौल है।
Bhumihar जाति से आते हैं, क्या लगता है कि अब उसी उन लोग का राजनीति जो लड़ाई होता था वामपंथियों का वो Bhumihar से ही था और अब उनको कहीं ना कहीं सजा मिला है, तो उस पर एक Bhumihar का क्या होगा, क्योंकि आपके खिलाफ उनकी लड़ाई रहती है और उनकी लड़ाई आपसे थी, तो कहाँ तक सही मानते हैं और कहाँ तक गलत मानते हैं Bhumihar होने के नाते?
देखिए देखिए Bhumihar होने के नाते मैं बोल बोलता हूँ कि उस समय भी नब्बे के दौर में ये वामपंथियों ने फॉरवर्ड को टारगेट किया, लेकिन फॉरवर्ड के साथ सबसे पहले Bhumihar के लोगों का नरसंहार किया और हत्या किया, टारगेट किया। और इस विगत जब से भाकपा माले की सरकार बनी है, महागठबंधन में थी, तब से ये manoj manzil भी Bhumihar समाज को ही टारगेट करता था, फॉरवर्ड में करता था और फॉरवर्ड के साथ Bhumihar समाज को टारगेट करता था। तो Bhumihar समाज तो वो है, एक बोलते हैं ना कि जंगल में शेर रहता है, संख्या कम रहता है लेकिन सब पे भारी रहता है, तो Bhumihar समाज सबके लिए तैयार है। ये कुछ दिन पहले अनाप शनाप बयान दिया था तो हम लोगों ने प्रतिकार किया, कुछ गलत करता तो इसकी हत्या भी हो जाती, क्योंकि आत्मरक्षा के लिए Bhumihar समाज हमेशा हथियार उठाने के लिए अग्रसर रहता है और आगे भी रहेगा। जो हम लोग को दबाएगा हम लोग हर एक तरह से उसका मुंहतोड़ जवाब देंगे।
मतलब Bhumihar हर किसी को दबाने के लिए तैयार है।
Bhumihar दबाने के लिए तैयार नहीं है। समाज में जब जब एक तरह से अन्याय और अत्याचार होगा तब तक समाज की रक्षा के लिए Bhumihar समाज अग्रसर रहेगा और समाज में एक अहम मोर्चा में रहेगा Bhumihar समाज।
तो चलिए, Bhumihar समाज आगे भी मोर्चा पर खड़ा रहेगा और आगे भी अगर कोई दलित और दबे कुचले का आवाज़ जो है वो जब जब दबाया जाएगा, Bhumihar समाज आगे भी खड़ा रहेगा। हालांकि रणवीर सेना के अग्रज जो आगे रहने वाले कार्यकर्ताओं में से एक है, प्रवक्ता है रणवीर सेना के, उनका क्या कुछ कहना था, विधायक manoj manzil की सजा हुई है, अब इस चीज़ को लेकर और भी कई तरह की बातें कही जा रही है। हालांकि अभी इस चीज़ को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में रखिएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए India Top देखते रहे। धन्यवाद।